तो फाइनली एक साल के इंतज़ार के बाद आ गया है 1111 पोर्टल्स। जी हाँ, साल का सबसे बड़ा पोर्टल, साल का वो पोर्टल जब सिर्फ और सिर्फ मैजिक होता है। जी हाँ, 1111 पोर्टल यानी मैजिकल डे। उस दिन आप कुछ मांगे और ना मिले, ये हो ही नहीं सकता। उस दिन क्या क्या करना चाहिए सब कुछ बताने वाली हूँ, कैसे आप एक महीने तक लगातार अपनी विश को मैनिफेस्ट कर सकते हैं। अब एक महीने में क्यों बोल रही हूँ, क्योंकि हो सकता है कि ग्यारह नवंबर को छोटी दिवाली है तो बहुत सारे लोग मिस कर जाएं, ना कर पाएँ पोर्टल रिचुअल। जो लोग नहीं कर पाएंगे वो पूरे एक महीने तक यानी 11 नवंबर से 11 दिसंबर तक कर सकते हैं और 12 दिसंबर को फिर से पोर्टल डे है। कितनी खुशी की बात है ना। अब इस पोर्टल में इतनी एनर्जी होती क्यों है, पहले ये जान लेते हैं। तो जैसा कि आप सभी ने देखा, अभी अभी क्या गया है, टेन टेन पोर्टल, उसके बाद नवरात्रि, नवरात्रि के तुरंत बाद lunar eclipse and full moon, ये दोनों ही चीज़ें थीं। और ये जो सारी चीज़ें बताई मैंने, सबकी एनर्जी अभी भी है। और इसी में आ गया 1111 पोर्टल, जो कि साल का सबसे बड़ा पोर्टल है, जिस दिन सिर्फ और सिर्फ मैजिक होता है। सब कुछ बताने वाली हूँ, क्या करना है क्या नहीं करना है, कौन से चेंजेस आते हैं लाइफ में अगर आप रिचुअल करते हैं, टेक्निक करते हैं, पोर्टल वाली मैनिफेस्टेशन करते हैं तो, नहीं करते हैं तो आपको कौन से बेनिफिट्स मिलते हैं, सब कुछ जानेंगे आप। वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। इस वीडियो को मिस करने का मतलब कि आप अपनी लाइफ में मैजिक को आकर्षित करना ही नहीं चाहते हैं। और हाँ, कल शाम को जो मैंने वीडियो अपलोड की थी उसे आपको ज़रूर से रोज़ फॉलो करना है, डेली का डेली करना है, कोई एक्सक्यूज़ नहीं चलेगा। सो वीडियो को शुरू करते हैं, बट आप सभी कमेंट्स में ज़रूर से बताइएगा कि कैसे हैं आप सब। एंड ग्रेटिट्यूड के साथ अपने विश को लिखना बिल्कुल मत भूलिएगा। इस चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड बेल आइकन कॉल पे ज़रूर से प्रेस कर लीजिएगा डेली वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए। इस चैनल पर मिलते हैं आपको लॉ ऑफ अट्रैक्शन टेक्निक की video, angel number meaning, butterfly meaning, feather meaning and बहुत सारे पावरफुल मंत्रों की chanting, meditation, rituals, switch word, जिससे आप अपनी लाइफ की हर प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं इस वीडियो को और जानते हैं 1111 पोर्टल को आप सभी को क्या-क्या करना है और किस तरह से एनर्जी चेंज होती है। तो आज से ही शुरू कर दीजिए अगर आप पहले से नहीं करते हो तो। मॉर्निंग में उठने के साथ साथ आपको ग्रेटिट्यूड करना है। ज़रूरी नहीं है कि आपके पास बहुत सारी अच्छी चीज़ें हैं तभी आप ग्रेटिट्यूड करेंगे। अगर आप उन लोगों में से हैं जो अच्छे से बोल पा रहा है, सुन पा रहा है, समझ पा रहा है, तो भी आपके पास बहुत बड़ी दौलत है और इस दौलत के लिए आप डेली शुक्रिया अदा कीजिए परमात्मा को।
तो फर्स्ट हो गया ग्रेटिट्यूड। दूसरा चीज़ आपको क्या करना है, अपना गोल्स लिखना है। जो भी चीज़ें आपको चाहिए उसके बारे में आप लिखेंगे, एक चीज़ के बारे में नहीं लिखना है। जितनी चीज़ें आपको चाहिए सबके बारे में लिखना है। आपको जॉब चाहिए, आपको पैसे चाहिए, प्यार चाहिए, हेल्थ चाहिए, ब्यूटी चाहिए, आपको जो भी चीज़ चाहिए ना, आपको प्रॉपर्टी चाहिए, जिस तरह की भी विश हो वो सारी विशेष लिखिए बिल्कुल लाइन से और विस्तार से लिखना है। क्या चाहिए, कैसे चाहिए, गाड़ी चाहिए तो किस रंग की चाहिए, गाड़ी का नाम क्या होना चाहिए, घर चाहिए तो कैसा घर चाहिए आपको, किस तरह का डिज़ाइन होना चाहिए, सब कुछ डिटेल में लिखिए। और कोशिश कीजिए कि आपकी जो भी विश हो, जो भी डिज़ायर्स हो, वो ग्यारह हो, तो और भी मज़ा आने वाला है सीरियसली, क्योंकि 1111 पोर्टल है और 11 से रिलेटेड कुछ भी आप करते हैं तो वो बहुत ही ज़्यादा मैजिकल होता है। तो 11 विश ले लिया आपने। अब अगर आप आज से कर रहे हो तो डेली करो 11 नवंबर तक। अगर आप 11 नवंबर से शुरू करते हो तो आप 22 नवंबर तक ज़रूर करोगे इस टेक्निक को। आपको क्या करना है, जो भी 11 विश लिखी है आपने, सबसे पहले तो प्रेजेंट में लिखना है, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। जैसे आपकी कॉपी या डायरी है उसमें सबसे पहले आप क्या लिखेंगे, ग्रेटिट्यूड, यानी यूनिवर्स को, परमात्मा को शुक्रिया अदा पहले लिखेंगे और उसके बाद 11 तक काउंटिंग लिखिए एंड हर नंबर के पास अपनी एक विश लिख दीजिए। ऐसे कर कर के आप 11 विश लिखेंगे और ध्यान से वही चीज़ें लिखनी है जो बहुत इम्पॉर्टेंट है, जो सच में आपको चाहिए, बहुत ज़्यादा अर्जेंट है। वो कुछ भी हो सकता है, ये आपको अच्छे से पता है। 11 विश लिख लिया आपने। अब 11 नवंबर से 22 नवंबर तक लगातार, चाहे तो मॉर्निंग का टाइम चूज़ कर लीजिए या फिर नाइट का, जिस समय आपका मन शांत रहता हो उस समय को चूज़ कीजिए, लेकिन ध्यान रखिएगा कि वो समय ग्यारह बज के ग्यारह मिनट ही होने चाहिए। चाहे आप रात में ग्यारह बज के ग्यारह मिनट में करेंगे या फिर दिन में ग्यारह बज के ग्यारह मिनट में करेंगे। मतलब ये जो मैं बता रही हूँ इसको करने से पहले आप माइंडली पूरी तरह से फ्री रहिएगा, मतलब आपके काम है तो उसे कर लीजिएगा या फिर आप नाइट में कर सकते हैं। करने से पहले अगर आप एक मेडिटेशन कर लेते हैं तो ये और भी अच्छा होगा। मेरे चैनल पर मेडिटेशन की प्लेलिस्ट है, चेकआउट कर लीजिएगा और कोई सा भी एक मेडिटेशन कर लीजिए और उसके बाद इस टेक्निक को कीजिए। तो 11 नवंबर से आपने विश लिखी, 11 विशेस लिखी, ग्यारह बज के ग्यारह मिनट में लिखी। अब आपको क्या करना है, जितनी भी विश लिखी है आपने, आपने 11 विश लिखी है, हर विश के आगे, मतलब जैसे कि आपको मनी चाहिए तो आपने लिखा है thank you universe for making me money magnet. जब मनी मैग्नेट लास्ट में आपने लिखा, वहाँ पे आपको लिखना है ग्यारह ग्यारह, ठीक है।
तो ये काम आपको लगातार 11 दिनों तक करना है। पीरियड्स में कर सकते हैं कि नहीं? डेफिनेटली कर सकते हैं, कोई रूल रेगुलेशन नहीं है। बस आपको बहुत ज़्यादा पॉजिटिविटी का ध्यान रखना है। 1111 पोर्टल के दौरान किसी भी तरह से नेगेटिव नहीं होना है। जितना हो सके दिन भर में दो बार चार बार मेडिटेशन कर लीजिए, लेकिन खूब सारा पॉजिटिव रहिए। जितना पॉजिटिव आप रहेंगे उतनी ही जल्दी आपकी विश मैनिफेस्ट होगी। इससे सुनहरा मौका आपको नहीं मिलेगा, क्योंकि एक तो इतने सारे portals, full moon, lunar eclipse, Durga Puja की एनर्जी, इसी में 1111 पोर्टल की एनर्जी, प्लस दीपावली की भी एनर्जी इसमें आ रही है। और तो और ये हरि प्रिय महीना है, यानी कार्तिक मंथ है। तो इस महीने में ऐसे ही आप कुछ भी एक दीपक जला देते हैं ना, घी का दीपक अगर ब्रह्म मुहूर्त में जला देते हैं तो आपकी मनोकामनाएं पूरी होने लगती हैं। अब सोचिए कि इस मंथ में इतना बड़ा पोर्टल मिला है आपको। गॉड पता है 365 दिन बनाए हैं हमारे लिए। इन दिनों में हर दिन हम कुछ ना कुछ नया कर सकते हैं, लेकिन कुछ खास दिन होते हैं जिस दिन वो हमसे कुछ ज़्यादा ही कनेक्ट रहते हैं, वो हमारे आसपास ही रहते हैं। वो चाहते हैं कि हम उनकी हेल्प से अपनी लाइफ को सही कर सकें, हम सही ट्रैक पे चल सकें, हम सही गाइडेंस ले सकें, हम सही डिसीज़न ले सकें। तो वो दिन आ चुका है, डेफिनेटली कीजिए और देखिए कैसे मिरेकल होता है। कोई नहीं रोक सकता आपकी विश को मैनिफेस्ट होने से। अब दूसरे वो लोग हैं जो नहीं टेक्निक कर सकते किसी भी तरह से। आपको क्या करना है, आपको नाइट में ग्यारह बज के ग्यारह मिनट पर अपने टेरिस पे जाना है, ग्यारह बार अफर्मेशन बोलना है पॉजिटिव। अफर्मेशन ग्यारह विश के लिए नहीं होगी, अफर्मेशन एक विश के लिए होगी, लेकिन इलेवन टाइम्स आपको रिपीट करना है उसे। कैसे करना है ये भी बता देती हूँ। सपोज़ आपके स्किन में कोई प्रॉब्लम है तो आप बोलेंगे thank you, thank you, thank you universe for making me beautiful and glowing skin. आप जिस तरह से बोलना चाहे बोलिए, लेकिन प्रेजेंट में ही बोलना है। हिंदी में बोलिए, इंग्लिश में बोलिए, उर्दू में बोलिए, तमिल में बोलिए, किसी भी लैंग्वेज में बोलिए, बस यहाँ मैटर करता है आपकी फीलिंग। तो फीलिंग ट्रू होनी चाहिए, इंटेंशन ट्रू होनी चाहिए एंड हमेशा पॉजिटिव होना चाहिए। 1111 पोर्टल के दौरान आप जितना पॉजिटिव रहेंगे उतना ही आकर्षित करेंगे। ध्यान रखिएगा, अगर नेगेटिव रहेंगे ना तो नेगेटिविटी को भी आप आकर्षित कर लेंगे। इसलिए बार-बार कह रही हूँ, पॉजिटिव रहना है, मेडिटेशन ज़रूर करना है। कुछ नहीं कर सकते मेडिटेशन कीजिए। कब करना है? जब भी आप फ्री हो तभी कर लीजिए, लेकिन ज़रूर से कीजिए। 1111 पोर्टल से पहले घर में जितनी भी पुरानी चीज़ें हैं जो आपके यूज़ की नहीं है, चाहे वो जूते चप्पल हो, बर्तन हो, कपड़े हो, चाहे बुक्स हो, ऐसी चीज़ें जो रफ़ हैं, जो आप यूज़ नहीं कर रहे हैं, बहुत टाइम हो गया है उसे हिलाया तक नहीं है, वो सारी चीज़ें बाहर निकाल के फेंक दीजिएगा प्लीज़। अदरवाइज़ आप बहुत सारी नकारात्मक ऊर्जाओं को आकर्षित कर लेंगे अपने घर में।
अब बात कर लें कि 11-11 पोर्टल के बाद क्या परिवर्तन आता है ज़िंदगी में। देखिए, आप कुछ कीजिए चाहे ना कीजिए, स्पिरिचुअलिटी के राह में आप चल पड़ेंगे, वहाँ आपकी ग्रोथ होगी, ठीक है। अगर आप पहले से इस रास्ते पर चल रहे हैं तो आपको बहुत सारी हेल्प मिलने वाली है यूनिवर्स की तरफ से। अगर आपको कुछ नहीं पता है तब भी आपकी स्पिरिचुअल अवेकनिंग होगी इस टाइम पे। ये टाइम इतना मिरेकुलस होता है कि मैं, मैं शब्दों में नहीं बता सकती। इसके बारे में आप जितना जानिए पढ़िए उतना ही कम है। बस इतना कहूँगी, सौ बात की एक बात कि मेडिटेशन कीजिए, आपके लाइफ में जो भी चीज़ें आपको चाहिए ना वो मिलेंगी और आपकी स्पिरिचुअल अवेकनिंग होगी, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर इस टाइम पे किसी गॉडेस की हेल्प लेना चाहते हैं तो गॉडेस हेकाटे बेस्ट ऑप्शन है आपके लिए, क्योंकि अभी न्यू मून आने वाला है। तो न्यू मून के टाइम वैसे भी हम गॉडेस हेकाटे की प्रेयर करते हैं, रिचुअल करते हैं, टेक्निक करते हैं, तो डेफिनेटली आप उनकी टेक्निक भी कर सकते हैं। लेकिन 1111 पोर्टल से जो रिलेटेड टेक्निक या रिचुअल्स है उसे ज़रूर से फॉलो कीजिएगा, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। जो टेक्निक मैंने इसमें बताई है जो कि स्पेशल 1111 पोर्टल से रिलेटेड है, उसे करना है, ज़रूर से करना है। कोई भी डाउट रह गया है कमेंट बॉक्स में या फिर मेरी इंस्टाग्राम आईडी है Sky wing triple two, वहाँ पे आके पूछ सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक आप सभी इस चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को ऑल पे ज़रूर से प्रेस कर लीजिएगा एंड इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि ज़्यादा लोगों तक ये वीडियो पहुँचे और सभी लोग 1111 पोर्टल का बेनिफिट्स ले पाएँ।